कुछ समय से आप सभी लोग देख रहे होंगे कि देश में जाति आधारित जनगणना करवाने की बात की जा रही है। बिहार देख लीजिए, महाराष्ट्र देख लीजिए, उत्तर प्रदेश देख लीजिए, कई राज्यों ने इस तरह की मांग की हुई है कि जाति आधारित जनगणना होनी चाहिए। और कई आंदोलन भी इस तरह के होते रहे हैं, कई नेता इस तरह के आप देखिए कि बयानबाजी भी करते रहते हैं। तो आखिर जाति आधारित जनगणना का मतलब क्या है आखिर? क्योंकि आप देखते हैं कि जनगणना तो आपकी हर दस हर दस साल में होती है। आपकी 2001 में हुई थी, उसके बाद 2011 में हुई थी, अब 2021 में होनी थी, लेकिन आपने देखा है कि कोरोना महामारी के कारण कुछ आप देख सकते हैं दिक्कत हो गई है, तो आने वाले समय में आ जाएंगे आंकड़े, ठीक है। और एक बात और आपको बता दूं कि आपकी परीक्षाओं में जनगणना से क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते हैं, दो चार क्वेश्चंस आपके आते रहते हैं। प्रीलिम्स की बात कर रहा हूँ, स्टेट PCS हो, फिर चाहे आपका सिविल सर्विस हो, या फिर आप देखिए वनडे एग्जाम भी हो। और जब हम इस तरह के दो चार क्वेश्चंस की बात करते हैं तो आप लोगों से एक बात और कहते हैं कि आप लोगों को अगर भरोसा नहीं होता है तो आप लोग कम से कम पाँच से छः साल पुराने क्वेश्चंस पेपर आप जिस भी परीक्षा की तैयारी करें उसके देख लिया करेगा, आपको वही मालूम चल जाएगा कि कितना महत्वपूर्ण टॉपिक है। और याद रखिए, अगर चर्चा में रहता है तो मुख्य परीक्षा में भी क्वेश्चंस बन सकता है, स्टेट PCS में भी बन सकता है, समझ रहे हैं आप लोग। तो आज हम कुछ आपको पॉइंट बता देते हैं, जनगणना से संबंधित भी बता देते हैं, और पहली बार जाति आधारित जनगणना कब हुई थी इस पर भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है, कि कौन सी जाति कितनी थी, क्या था सब मामला। jaati aadhaarit janaganana, कुछ तो आप देखिए इसके मतलब अपने राजनीतिक समीकरण भी होते हैं, कुछ इसकी सच्चाई भी होती है, और नुकसान क्या क्या है उन्हें भी देख लेंगे हम लोग। तो याद रखिए जनगणना का पहले तो सबसे पहले आप लोगों को यही मालूम होना चाहिए कि आखिर जनगणना का उद्देश्य क्या होता है, हर दस साल में कराने की क्या जरूरत है, आप समझ रहे हैं। तो इसका उद्देश्य होता है कि जनसंख्या संबंधी आंकड़े प्राप्त करने, संसाधनों तक लोगों की पहुंच सुनिश्चित करने, सामाजिक परिवर्तन को समझने और परिसीमन के कार्य कार्य के लिए जनगणना भारतीय आबादी का समग्र चित्र प्रस्तुत करता है। आप समझ रहे हैं, मान लीजिए कि किसी विधानसभा क्षेत्र में पचास हजार लोग रह रहे हैं, उदाहरण के लिए दे रहा हूं मैं, और मान लीजिए कि 10 साल बाद वहाँ जन का जनसंख्या 1 लाख हो जाती है, तो वहाँ जो नीति बनाई गई थी, जो संसाधन उपलब्ध कराए गए थे, वो तो 50,000 की जनसंख्या के हिसाब से करवाए गए थे कि नहीं? वहाँ जो विधायक चुना गया था 50,000 जनसंख्या के हिसाब से चुना गया था कि नहीं? अब जनसंख्या बढ़ गई है तो सीटें भी बढ़ जानी चाहिए। तो इन सब के लिए आपकी हर 10 साल में जनगणना करवाई जाती है और हमें मालूम तो चले कि हमारे देश में कितनी जनसंख्या हो गई है। तो इसलिए आपकी यही उद्देश्य रहता है मेन आपका। आगे आप लोग देखेंगे, अगर हम लोग भारत में जनगणना के इतिहास की बात करें, और इति-, इस इतिहास से आपके क्वेश्चंस हमेशा आते हैं, तो आप सभी जानते हैं कि भारत में पहली बार जनगणना की अगर हम बात करें तो 1872 में ब्रिटिश शासन के अंतर्गत लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में पहली बार जनगणना कराई गई थी। अगर आपसे कभी क्वेश्चंस पूछता है कि भारत में पहली बार जनगणना कब कराई गई थी, तो 1872 की बात है। इस समय कौन, किसके समय में? लॉर्ड मेयो के समय में, ठीक है। लेकिन आप देखेंगे कि नियमित रूप से और 10 की है जो 10 साल में आपकी होती है, ये करवाई गई शुरू कब से होती है? 1881 में। पहली बार जनगणना के लिए अलग विभाग का गठन भी किया गया था और नियमित रूप से और 10 साल के हिसाब से दशकीय जनसंख्या जनगणना की शुरुआत होती है 1881। और इस समय आप देखेंगे लॉर्ड रिपन का समय था। और इसकी जिम्मेदारी की अगर बात करें तो सेंसर कमिश्नर को सौंपी गई थी और भारत में यह पद 1941 तक रहता है। फिर आप सभी जानते हैं कि उन्नीस सौ उनचास में, 1947 में हमें आज़ादी मिल जाती है। उन्नीस सौ उनचास में भारत में इस पद का नाम बदलकर registrar general and census commissioner कर दिया गया। मई उन्नीस सौ उनचास में भारत सरकार ने इस विभाग को केंद्रीय गृह मंत्रालय के अधीन कर दिया था। तब से यह विभाग प्रत्येक दस, प्रत्येक दस साल पर जनगणना करवाता है। तो आप लोगों को एक और पॉइंट मिल गया कि गृह मंत्रालय के अंडर में आता है ये आपका विभाग। और यहाँ आपको बता दूं कि उन्नीस सौ इक्यावन के बाद जो भी जनगणनाएं होती हैं वो 1948 का जो जनगणना अधिनियम है उसी के हिसाब से होती हैं। तो इस अधिनियम को जरूर याद रखिएगा, ठीक है। तो आपसे कई बार पूछ सकता है। और याद रखिए 1941 में आपकी जनगणना नहीं हुई थी। क्यों नहीं हुई थी? क्योंकि आप जानते हैं कि द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था। और आपको मालूम होना चाहिए कि अनुसूची 7 में इसकी बात की गई है जनगणना की, संघ सूची में। किसमें? संघ सूची में। और इसका जनगणना करवाने का दायित्व किसके पास है? केंद्र सरकार के पास। और यहाँ दो पॉइंट और याद रखिए, 11 जुलाई को आपका विश्व जनसंख्या दिवस के रूप में मनाते हैं।
समझ रहे हैं आप लोग? और ये भी आपसे कई बार पूछ लेता है कि भारत का महापंजी पंजीयक एवं जनगणना आयुक्त के बारे में। तो पहले तो आपके पहले थे डब्ल्यू प्लांडेन, ठीक है। और भारत की अगर हम बात करें पहले भारतीय, तो आपने देखा होगा कि आर ए गोस्वामी पहले भारतीय आपके जो जनगणना आयुक्त थे। और अभी अगर बात करें तो आप देखते हैं 2011 की हुई थी, उसमें आपने देखा होगा कि डॉक्टर सी चंद्रमौली के आ, मतलब यही आयुक्त थे इस समय, इन्हीं की देखरेख में ये जनगणना करवाई गई थी, ठीक है। ये भी आप लोग याद रखना चाहिए। और आप सभी जानते हैं कि 21वीं सदी की दूसरी जनगणना थी आपकी 2011 की, और टोटल अगर हम बात करें तो देश की 15वीं, और अगर हम लोग स्वतंत्र भारत के हिसाब से बात करें तो ये 7वीं थी। 2011 की बात कर रहा हूँ, क्योंकि अभी तक हमारे पास 2011 के आंकड़े ही हैं। जब तक 2021 की जनगणना के अंतिम आंकड़े नहीं आ जाते तब तक हमारे लिए यही है, ठीक है। और इसका नारा क्या था? हमारी जनगणना हमारा भविष्य। और इसकी शुभंकर कौन थी? प्रागनक शिक्षिका। और इसमें 29 प्रश्न शामिल किए गए थे, यानी कि आप देखेंगे आपके यहाँ जाएगा तो 29 प्रश्न इस तरह के निर्धारित किए गए थे आपसे पूछने के लिए। और आप देखते हैं जब जनगणना होती है तो घर घर जाते हैं, ड्यूटी लगी होती है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और 2011 की अगर हम लोग जनगणना के हिसाब से बात करें तो लगभग आप देखेंगे 121 करोड़ के आसपास आपकी जनसंख्या मानी गई है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और याद रखिए इससे हम लोगों ने इससे रिलेटिव जनगणना से रिलेटिव एक क्लास ली हुई थी, स्पेशल वीडियो फॉर IAS PCS के नाम से बनी हुई है प्लेलिस्ट सूची, उसमें जाकर आप लोग अगर आपके पास टाइम है तो वहाँ ज़रूर देख लें आप लोग। तो ये तो हो जाती है। और आपको यहाँ ये भी बता देता हूँ कि सबसे ज़्यादा आप देखते हैं जनसंख्या आपकी कहाँ है, और आपकी सबसे ज़्यादा जनसंख्या है उत्तर प्रदेश में, समझ रहे हैं। और सबसे कम आप देखेंगे सिक्किम में आपको देखने को मिलेगी। और जनसंख्या वृद्धि दर की बात करें कि मतलब 10 साल में सबसे ज़्यादा कहाँ जनसंख्या बढ़ी है, तो मेघालय में, और सबसे कम नागालैंड में। नकारात्मक वृद्धि दर देखी गई है नागालैंड में, ठीक है। और 2011 की जनगणना के हिसाब से अगर हम लोग जनसंख्या घनत्व की बात करें तो आप देखते हैं कि 382 व्यक्ति वर्ग किलोमीटर के हिसाब से निवास करते हैं, ठीक है। लिंग अनुपात की बात करें, लिंग अनुपात कहने का मतलब ये होता है कि 1000 पुरुषों के पर कितनी महिलाएं हैं, तो 943 महिलाएं देखने को मिलेंगी, ठीक है।
इस तरह के क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। और याद रखिए एस टी एस सी की जनसंख्या की मतलब इनकी जनगणना जाति की अभी भी होती है। आप देखते हैं इनकी सीटें आरक्षित हैं, आरक्षण के लिए इनकी जनगणना अभी भी होती है। तभी तो आप देख, देख देते हैं कि जनसंख्या इतनी है इनकी, एस टी की इतनी है इस राज्य में, लेकिन आपने ये कभी नहीं सुना होगा कि OBC की इतनी जनसंख्या है। समझ रहे हैं? आप लोगों ने समुदाय के बारे में तो सुना होगा कि हिंदू इतने हैं, आपके मुस्लिम इतने हैं, ईसाई जैन धर्म इतने हैं, समझ रहे हैं। लेकिन OBC की मेन तो उद्देश्य इन नेताओं का एक ही है कि OBC की जनगणना हो और इनकी वोट Bank भी संभले, और भी देखिए इससे फायदे भी हो सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। आप देखेंगे तो भारत में लगभग 46 लाख जातियां उपजातियां देखने को मिलेंगी भारत में, समझ रहे हैं? आप देखते हैं ना कि विभिन्न समुदाय हैं हमारे यहाँ, विभिन्न जातियां हैं, उनकी उपजातियां भी आप लोगों को देखने को मिलेगी। भारत में 1881 से लेकर 1931 तक ब्रिटिश काल में सभी जातियों की गणना होती थी। यानी कि जब हम लोग अंग्रेजों के गुलाम थे तब तक सभी जातियों की भी जनगणना होती थी, समझ रहे हैं आप लोग। और इसमें आप देखेंगे संसद विधायिका में एस सी एस टी को आरक्षण, इस कारण उनकी गिनती अभी भी जारी है, क्योंकि आप देखते हैं कि लोकसभा अपने क्षेत्र लोकल राज्य का भी देख सकते हैं आप लोग कि आपके यहाँ लोकसभा में भी आपको देखने को मिलेगा एस टी एस सी के लिए आरक्षित सीटें रखी गई हैं, और आपकी विधानसभाओं में भी, और भी स्थानीय चुनाव होते हैं उनमें भी आपकी इनका आरक्षण मिला हुआ है। भारत, आज़ाद भारत में सर्वप्रथम वर्ष 2011 में सामाजिक, आर्थिक और जाति आधारित जनगणना प्रारंभ हुई थी। 2011 में भी इसकी बात हुई थी, लेकिन आप देखेंगे कि इसमें कुछ गलतियां होने के कारण इनके, इनके आंकड़े जारी नहीं किए गए थे। किनके? जाति आधारित जनगणना के। और 31 मार्च 2016 को यह जनगणना संपन्न हुई थी और इसमें आप देखेंगे 5000 करोड़ रुपए खर्च भी हुआ था, लेकिन इसका कोई गलत आंकड़े उपलब्ध होने के कारण इन्हें प्रका-, इनकी, इन्हें प्रकाशित नहीं किया गया एक तरह से। अब बात आती है कि जाति आधारित जनगणना के फायदे क्या-क्या हैं, लाभ हैं कुछ या हानि ही हानि है, या नो लाभ ही लाभ है, तो इन्हें आप लोग देख लीजिए। लाभ जाति के आधार पर पिछड़ेपन का पता लगाना आवश्यक हो जाएगा, यानी कि आप देखिए कि अगर जाता, जाति आधारित जनगणना होती है तो कौन कितना पिछड़ा हुआ है, किसकी क्या स्थिति है, इसके बारे में आराम से आप लोग मालूम कर सकते हैं। जाति की सामाजिक आर्थिक स्थिति और आज़ादी के बाद से आए परिवर्तन के बारे में भी आप लोगों को मालूम चल सकता है अगर इस तरह की जाति आधारित जनगणना होती है।
आरक्षण एवं सरकारी नीतियों को पुनर्समायोजन यानी कि आरक्षण भी निर्धारित होगा। और यही बवाल हो जाता है कि अगर जाति आधारित जनगणना होती है और सामने आंकड़े आते हैं तो आरक्षण की मांग उठने लगेगी। समझ रहे हैं? सामाजिक न्याय की अवधारणा को सही से पूरा करना आवश्यक, मतलब इसमें भी आप लोगों को काफ़ी सामाजिक न्याय की जो भी अवधारणा है इसे मतलब सॉल्व करने में या इसे लागू करने में काफ़ी मदद मिलेगी। समय समय पर नीतियों में परिवर्तन करने में भी आप लोगों को मदद मिलेगी कि OBC मान लीजिए आप लोग या किसी और जाति को आप लोग देख लीजिए, वो किसी पिछड़ा पिछड़ी हुई है, उसकी स्थिति क्या है, तो इसमें नीतियों में भी काफ़ी बनाने में भी आप लोगों को काफ़ी फायदा भी होगा। अब बात आती है इनकी नुकसान क्या-क्या हो सकते हैं, जाति आधारित जनगणना के नुकसान क्या-क्या हो सकते हैं। तो जातिगत राजनीति को बढ़ावा मिलेगा। अभी भी आप देखते हैं कि जाति आधारित जाति को जातियों में किस तरह से भेदभाव बनाए रखे हुए नेता एक जाति के नेता बन के रह जाते हैं। समझ रहे हैं? किसी भी राजनीतिक पार्टी को आप लोग देखिए, उसकी विचारधारा आप लोगों को दिखाई देगी कि इस जाति की पार्टी है, इस जाति की पार्टी है। और आपको मालूम होना चाहिए कि जब जाति आधारित जनगणना होने की, तो मान लीजिए कि आपकी जनसंख्या इतनी है, तो फिर आप देखेंगे जाति पर उस हिसाब से उसका वोट बैंक बटोरने के लिए आप देखेंगे वहाँ राजनीति होने शुरू हो जाएगी, तो ये नुकसान हो सकता है। और आप देखते हैं हमारा भारत एक, इस भारत में आप समझिए कि सभी समुदाय रहते हैं, सभी जातियां रहती हैं, सभी भाषा बोलने वाले रहते हैं, तो देश की आप समझ सकते हैं कि मतलब इस तरह का खटास भी उत्पन्न हो सकता है। जाति आधार पर विभेद बढ़ने की संभावना भी हो सकती है, विभिन्न जातियों में तनाव भी हो सकता है। कोई कहेगा हमारी जाति के इतने लोग हैं, हमें आरक्षण इस हिसाब से मिल रहा है या हमें नीतियों का फायदा इस हिसाब से मिल रहा है, तो तनाव भी देखने को मिल सकता है। जातिगत परिवर्तन की प्रवृत्ति भी हो सकती है, यानी कि परिवर्तन मतलब इस जाति से उस जाति की बात। जाति के संबंध में गलत सूचनाएं और बढ़ेगी। जाति अगर जाति, जाति आधारित जनगणना होती है तो उसके बारे में याद रखिए, अगर जनगणना के समय में आप देखेंगे कि गलत सूचनाएं भी उपलब्ध करवाई जाएंगी, यानी कि आप कह सकते हैं झोल झाल भी हो सकता है, तो ये नुकसान भी हो सकते हैं। तो आप लोगों से अगर क्वेश्चंस बनता है, मुख्य परीक्षा हो या आप देखिए स्टेट PCS की हो या और कहीं भी हो, तो आप लोग इन्हीं पॉइंटों का उपयोग करके एक बेहतर आंसर आप लोग लिख सकते हैं और लास्ट में आप अपना निष्कर्ष भी लिख सकते हैं। समझ रहे हैं आप लोग? jaati aadhaarit janaganana क्या है, उसके बाद आप बता दीजिएगा इसके नुकसान क्या हो सकते हैं या फायदे क्या, पहले फायदे क्या हो सकते हैं, फिर इसके नुकसान क्या हो सकते हैं।
फिर आपके नीचे आप लोग निष्कर्ष लिखते हैं, वही आप लोग लिख भी सकते हैं। देखिए एस टी एस सी की जनगणना अभी भी होती है अलग से ही, आप सभी को मालूम है। फिर आप कैसे कह देते हैं कि एमपी में सबसे ज़्यादा आपकी एसटी जनसंख्या देखने को मिलेगी? इसी हिसाब से तो कहते हैं, कम से कम आपको मालूम है। आप लोग OBC के बारे में कभी नहीं कहते हैं कि OBC की जनगणना सबसे ज़्यादा यहाँ या जनरल की जनसंख्या सबसे ज़्यादा इस राज्य में देखने को मिलेगी। इसी हिसाब से जनगणना के हिसाब से बता देते हैं। और जाति या जाति jaati aadhaarit janaganana होती है तो आप देखेंगे, आप बता पाएंगे कि सबसे ज़्यादा ये जाति किस राज्य में निवास करती है। खुलकर आप लोगों के सामने आंकड़े भी होंगे। तो इसके बारे में आप लोग पॉइंट रखिएगा, याद रखिएगा। अगर आपको भी लगता है फायदे हैं, नुकसान है, इसमें कुछ पॉइंट शामिल नहीं किए गए हैं तो उन्हें बताइएगा, हम लोग भी देखें कि आखिर आपके पास कौन से पॉइंट हैं। चलिए मिलते रहेंगे, आप लोग एंजॉय करते रहिए, पढ़ते रहिए।